हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे हिंदी के 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इस वीडियो में हम जिन भी क्वेश्चंस को देखेंगे वे मैंने 5 ईयर के previous year question paper को एनालाइज करने के बाद लिखा है। तो मे बी चांसेस हो सकते हैं कि इनमें से कुछ क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में देखने को मिले, लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल 100% नहीं कह रहा कि कुछ क्वेश्चंस देखने को ही मिलेंगे। May be may be not, chances हैं कि हो भी सकते हैं, क्योंकि ये सारे रेपिटेटिव क्वेश्चंस हैं जो बोर्ड में अक्सर पूछे जाते हैं। तो चलिए इन सारे क्वेश्चंस को देखते हैं। हलदार साहब को पान वाले की कौन सी बात अच्छी नहीं लगी और क्यों? बाल गोविंद भगत की दिनचर्या लोगों के अचरज का कारण क्यों थी? नवाब का व्यवहार क्या दर्शाता है? लखनवी अंदाज पाठ के आधार पर लिखिए। लेखक ने फादर बुल्के को मानवीय करुणा की दिव्य चमक क्यों कहा है? गोपियों के अनुसार एक अच्छे राजा का धर्म क्या होना चाहिए? लक्ष्मण के अनुसार वीर और कायर के स्वभाव में क्या अंतर है? कवि बादलों से बरसने की प्रार्थना क्यों करता है? कन्यादान कविता में किसके दुख की बात की गई है और क्यों? माता का आंचल पाठ के आधार पर भोलानाथ और उसके पिता के संबंधों का विश्लेषण करते हुए पिता पुत्र संबंधों के महत्व पर प्रकाश डालिए। सरकारी तंत्र में जॉर्ज पंचम की नाक लगाने को लेकर जो चिंता या बदहवासी दिखाई देती है वह उनकी किस मानसिकता को दर्शाती है? जितेन नार्गे की गाइड की भूमिका के बारे में विचार करते हुए लिखिए कि एक कुशल गाइड में क्या गुण होते हैं। गृहस्थ होते हुए भी भगत को साधु क्यों कहा जाता था? नवाब साहब की भावभंगिमा देखकर लेखक के मन में क्या विचार आया?
फादर बुल्के की चिंता क्या थी और उन्हें किस बात पर दुख होता था? सूरदास की गोपियाँ स्वयं को भोली क्यों कहती हैं? परशुराम का स्वभाव किस प्रकार का है? वे लक्ष्मण को क्या कहकर धमकाते हैं? कवि निराला की आँख फागुन की सुंदरता से क्यों नहीं हट रही है? कविता कन्यादान में आग के माध्यम से समाज की किस समस्या की ओर संकेत किया गया है? रानी एलिजाबेथ के आने की खबर से भारतीय अखबारों में क्या क्या छप रहा था? भोलानाथ बचपन में कैसे कैसे नाटक खेला करता था, इससे उसका कैसा व्यक्तित्व उभर कर आता है? Thanks for watching students. इन सारे क्वेश्चंस को आप जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बगल वाली नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।